पेर से एक हनी का जार उत्रा थोड़ी हनी बहार निकाले इसे अच्छे से नीड करे बॉल पर एर्स लगाए वायर फ्रेम पर लेक्स लगाए और टेल फर काटे ये फलफी बात का समय है अब किटी की फर है ब्लाट स्ट्राइप्स बनाए हाँ चलो कलर करें अब हमारे पास बी कैट है ये बहुत कम होती है इन आइस को देखो होट चेहरा ये प्यारी लग रही है सिर्फ विंग्स की कमी है बढ़िया विंग्स बनाए नया पेर ले बेबी बी कैट से मिले पॉपी प्लेय टाइम से बढ़िया क्रीचर बनाए वहाँ दो माईस है इन्हे स्वीट्स की खुश्बू आई और उन्होंने शहेद चुराने का सोचा है ही चोरो तुम क्या करने वाले हो यहाँ से निकलो ये मेरी हनी है कैट पी ने चूहो को डरा दिया लेकिन उसने सारी गरबर कर दी ओहो मैं ये बात मिसाब कर लूँगी मुझा जल्दी से इन फ्लार बेट से हनी लेना होगा इस फ्लार की खुश्बू अच्छी है मैं ये फ्लार तोड लूँगी ओ ओ ओ पी पी इसे क्या हुआ है पी पी तुमें इतना मतलबी नहीं होना चाहिए ये प्रांच इसमें फस गया हो नहीं इसके विंग पर लग गई ये हॉस्पिटल जाने का समय है ब्लू फोम पेपर ले शीट को बड़ा बनाए स्वीप की आउटलाइन बनाए साइट पर रेड आउटलाइन बनाए दाद बहार निकल रहे है गले पर कोन लगाए अब भी कैट के विंग्स पर नहीं लगेगी भी कैट वेट क्रिनिक में गई हलो मुझे डॉक्टर के पास जाना है ओ ऐसा किसने बोला मुझे दिखाई नहीं दे रहा हो माफ करना कितना प्यारा बेवी है हो तुमारे विंग में कुछ परिशानी है मैं तुम्हें आफिस लेकर जाऊंगी आज हगी वगी की बारी है डॉक्टर एक पेशेंट आया है हो ये सीरियस है तुम जल्दी ठीक हो जाओगे प्रोटेक्टिव कोन पहना दो और स्क्यूवर पर विंग लगाए इस तरह से ठीक हो जाएगा शुक्रिया वाँ मैं फिर से उड़ सकता हूँ ध्याद से जल्दी ठीक हो जाओ कन्वेयर पर बहुत सारे टॉइज है चलो इनमें से एक ले हमें अपने नए क्राफ्ट के लिए लाइट क्ले के ज़रूरत है इसे अच्छे से नीड करें बॉल बनाए कान लगाए बॉल्स को शेप दे फिर मुँ और चहरा बनाए बॉडी बनाए वाइर स्प्रिंग से फ्रेम बनाए लेक्स के लिए तुकड़े काटे लाइट क्ले से कवर करें हमने चार लेक्स बनाए है फर को हाइलाइट करें पिंक पॉस के निशान रहे गए कैंडी कैट की लंबी जीब है उससे उससे खाना लेने में आसानी होगी जितना ज्यादा ध्यान उतना ज्यादा खाना कैंडी कैट घर में अकीला है ओनर कैट को अकीला छोड़ गया है और वो समय बरबाद नहीं कर रहा था इसलिए वो कुछ स्वीट्स जोड़ने किचिन में गया कुकीज का पूरा जार उसने बहुत सारे खा लिए और जितने खाने चाहिए थे उससे ज्यादा खा लिए उसके पेट में दर्ब हो रहा है उससे डॉक्टर के पास जाना होगा प्लास्टिक के डिटेल्स लगाए स्केवर के स्पंज हटाए हैंडल लगाए बटन भी काम आएगा इस पर सिल्वर पेंट करें इंडिकेटर्स वाली डिस्ट ले लगाए सिर्फ इंडिकेटर्स की कमी है तैयार हो इस सेट के साथ कैट फूड का बैग रखें अब इसे मेजर करना असान होगा मियाव, मियाव डॉक्टर, मेरा पेट बेबी, तुम इतना नहीं खा सकते तुम बहुत मोटे हो कैंडी और कुकीज में बहुत ज़्यादा कैलरीज होती है हमें वेड्स इस्तमाल करने होंगे देखो, सही पोशिन को मेजर करें ये इंडिकेटर रेड है ये बहुत ज़्यादा है हमें ग्रीन लाइट की ज़रूरत है तुमें सिर्फ एक डोनट और कैंडी मिलेगी कैंडी कैट खुश है अब वो अपनी डाइट का ध्यान रखेगा सारी बातें माननी होंगी अपना ध्यान रखना, बाई स्टायरफॉम ब्लॉक काटे ग्रास पर ग्रीन कलर करें हमें सूशी मैट की ज़रूरत है बड़ी सरकल बड़ी खिर्की लगाए इसे जोड़े और मॉस बनाए यहाँ कौन है? पक, हलो तुम खिर्की से बहार की दुनिया देख सकते हो डाड़ी लॉंग लेक्स गार्डन में अराम कर रहे थे ओ, बहुत गर्मी है सर्फ आइस क्रीम ही हमारी मदद कर सकती है डॉक खिर्की से बहार देख रहा है बर्क, बर्क, क्या तुम मेरे बिना स्नाक्स खा रहे हो? पीजे सिटी में चला गया उप्स, लगता है पक ने नई दोस बना ली है क्या इसे प्यार हो गया है? अ, इसे बस आइस क्रीम खानी है क्या तुम्हें में गर्मी लग रही है? नहीं, बेबी ये मेरा हिस्सा है तुम अपनी आइस क्रीम खाओ विश्वास नहीं हो रहा डंस्टर का कच्रा काम आएगा हम फीट कवर्स के लिए गार्बेज बैग इस्तमाल करेंगे छोटे टुकडे काटे हमने कुछ पेर्स तायार किये है कार्टबोर्ट बॉक्स बनाए पेपर लगाए प्लास्टिक डिस्पेंसर से बॉक्स को कवर करें कंटेनर को पॉं से सजाए छेद में से फीट कवर्स निकालना आसान है एड्मिनिस्ट्रेटर रिसेप्शन पर अराम कर रही है लेकिन क्लिनिक में नया पेशेंट आया है उफ मेरे गले में दर्द हो रहा है बेचारा तुम्हें उस तरफ जाना है लेकिन पहले तुम्हें फीट कवर्स पहनने होंगे हम साफ सफाई का बहुत ध्यान रखते है पीजे ने फीट कवर्स पहने नहीं नहीं पैर साफ होने चाहिए जो शुरू किया है उसे खतम करो और एड्मिनिस्ट्रेटर की बात माननी पड़ी अच्छा बच्चा वाइटमिन बोन्स एक, दो, तीन तीन टुक्रे से कलरफुल बोन्स बनाए इसे बेक करने के लिए रखे तैयार है स्टेसी अपने सारे लेमन्स बेशने के लिए मान गई चेंज रखो पॉटल खाली करे इसके अंदर वाइटमिन बोन्स डाले वाँ, इतनी सारी स्वादस ट्रीट्स अगली अपॉइंट्मेंट किसकी है? मेरी किटीज प्लीज, मुझे देखने दो मेरे गले में बहुत दर्द है ओ, खेर ठीक है, चलो पीजे को बुलाए डॉक्टर, मैंने मुझे किस ने बुलाया है? हाँ, दोस्तो, चलो मेरे ओफिस में चले मैं तुमारी खासी देख कर समझ गया चिंता मत करो, हम ये ठीक कर सकते है दिन में तीन बार वाइटमिन बोन्स खानी है और तुम फिर से बार्ट कर पाओगे खेर, चलो दूर बीन से देखे कि यहाँ शोर कौन कर रहा है अहाँ, ये औली रोली है ये री साइक्लिंग के लिए प्लास्चिक इस्तमाल कर रहे है इससे बॉटल ले इससे पिंक पेंट करे बॉटल की नेक को बोह से सजाए किसी मिसी टॉइस का बैग लाई है ये किसी मिसी के हेट की शेप की तरह है क्लियर बैग काटे साइट्स को सील करे किसी मिसी के चेहरे में हीटर को सजाए जहां दर्द हो रहा है अगर आप इसे उस जगा लगाओगे तो दर्द चला जाएगा डैडी लॉंग लेग्स आउक्षिन से सुन्दर पेंटिंग लाए है मैं बहुत खुश हूँ मैं अतनी प्यारी पेंटिंग्स लाया हूँ मैं इसे वहां टांगूंगा जहां से ये मुझे अच्छे से दिखे ये बहुत उपर है आउच लगता है मेरी कमर पर लग गई काउट से भी कुछ नहीं हो रहा है ये बुरी बात है हलो हाँ मुझे जल से जल डॉक्टर की जरूरत है डॉक्टर की टीम डैडी के पास आई क्या तुमने कॉल किया था ये रहे आपके पेशिंस मुझे बताओ क्या हुआ है मैं पेंटिंग डांग रहा था और फिर गिर गया मेरी कमर पर लग गई सब कुछ साफ है तुमारी किसमत अच्छी है हमारे पास हीटर है डाडी लॉंग लेक्स ने इसे वहां लगाया जहां दर्द हो रहा था और कुछ समय बाद वो ठीक हो गए हाँ मैं ठीक हूँ मुझे अच्छा लग रहा है शक्रिया आप प्रोफेशनल हो पॉपी प्ले टाइम के डॉक्टर्स बहुत समझदार होते हैं और वो हमेशा पेशिंस की मदद करने के लिए तैयार होते हैं